नमस्कार आप देख रहे हैं टेक्निकल ग्रीवा मैं हूं ग्रीवा और सौकत है आपका हमारे चानल पर आपका फेबरेट मैसेजिंग एप वाटसेप अपने यूजर्स की एक्सपीरियंस को और भी अच्छा बनाने के लिए एक से एक बढ़कर नया फीचर लानी की तयारी मे है जैसे कि अभी तक वाटसेप पर कई सांदर फीचर्स लाँच हुए हैं बिल्कुल वैसे ही वाटसेप अपने यूजर इंटरफेस को बढ़ाने के लिए कई और फीचर्स पर काम कर रहा है और जल्ड ही वाटसेप पर एक ऐसा फीचर आने वाला है जिसमें ग्रूप एड को मैसेज को डिलीट करने के लिए डिलीट फॉर ओलका बटन मिल जाएगा यानि की ये ग्रूप में भैजेगैं किसी भी मैसेज को डिलीट कर सकता है और उसके बाद वो मैसेज किसी को भी नहीं दिखेगा ये फीचर्स इडूप एडमीन को अपने वाटसेप ग्रूप को बहतर तरीके से moderate करने में help करेगा अभी तक delete for all का feature सर्फ उस इनसान के पास होता था जो खुद से message भेजते थे यानि कि जो message भेजते थे सर्फ वही उस message को delete for all कर सकते थे लेकिन अब group में अगर कोई message भेजता है तो उस group के admin को भी ये feature मिल गया है यानि कि एगर group के admin को कोई message delete करना है तो वो delete for all कर सकते हैं और उसके बाद वो message किसी को भी नहीं दिखेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपको ये feature मिला है या नहीं तो आप जिस भी group के admin है उस group का कोई एक message आपको select करना होगा और अगर delete for everyone का option आपको मिलता है तो इसका मतलब है कि ये feature आपको मिल गया है लेकिन अगर delete for everyone का option नहीं आ रहा है तो उसके लिए आपको अपने whatsapp को एक बार update करना होगा जिसके बाद ये feature आपको मिल जाएगा आई hope की whatsapp का ये update आपको काफी पसंद आया होगा आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो like और share करियो और चानल पर अभी तक नए है तो चानल को subscribe कर लीजिए मिलते हैं next वीडियो में किसी ने टॉपिक के साथ तब तक क ये ले मस्काट